आपने देख रहे हैं आपना चैनल लिड़र दिश अधश सब्टत करण आए दिन प्रदेश में कही न कही न चहीं हाथ से हो रहे हैं हादसों के बाद प्रशासन खाना पूर्थी के लिए एक दो दिन कारेवाई करता है उसके बाद फिर प्रशासन लापरवा हो जाता है बुद्वार सुवह डियवी स्कूल रहन की स्कूल बद्स हादसे में इसी स्कूल की बच्ची की मौत हो गई थी आनन फानन में विभाग कारेवाई करने भी पहुँच गया मगर इसी दौरान डियवी स्कूल रहन की बसों में ओवरलोडिंग देखने को मिली जबकि पुलिस भी गटना स्थल पर हादसे की जाँच के दौरान मौजूद थी डियवी स्कूल रहन की 32 सिटर बस में 43 बच्चे ठूसे हुए थे नमबर प्लेट भी गाइब थी यहां तक की ड्राइवर ने सीट बेल्ट भी नहीं लगा रखी थी यह सारी रिकार्डिंग मीडिया कर्मी ने पुलिस परशासन को बताई तब कहीं जाकर पुलिस ने मीडिया के सामने खाना पूरती के लिए इस बस का 2000 रुपए का चलान किया और उसके बाद इस बस को ओवरलोड ही जाने दिया इन रसुखदार स्कूल मालिकों के आगे पुलिस भी बौना साबित हो रही है स्कूल की प्रिंसिपल ने पहले तो इस ओवरलोडिंग की बात को नकार दिया मगर वीडियो देखने के बाद अपनी बात को बदलते हुए कहा कि उन्होंने अपने स्टाफ को ओवरलोडिंग न करने की हिदाय दे रखी है इस मामले पर कारेवाही अमल में लाई जाएगी उन लोगों को बुला के हम राइवर कंड़क्टर के प्रॉपर मीटिंग करते हैं और जिसके प्रोसीडिंग भी बनाते हैं और उनको लिखित रूप में हिदायते देते हैं कि बहुत ध्यान से गाड़ी चलानी है बच्चों को बड़े अराम से बस से उतारा है अच्छी लैंग्विज का यूज करना है और किसी से भी कोई अश्नील बात नहीं करनी है और कभी भी कोई भी नशा पत्ता नहीं करना है गाड़ी चलाती वकत कोई मुबाइल ने सुनना है और आप ने देखा है कि मैंने आपको रिपोर्ट भी दिखाई है कि हम समय समय पर अपने ड्राइबर कंड़क्टर्स को काउंसल करते रहते हैं कि आपको बहुत बड़ी आपके सिर्पे जिम्मेदारी है और आपने इसको बड़ी यथा शक्तित के साथ निभाना है SDM फतेपुर ने अभी भावकों से आग रहा किया है कि वे अपने बच्चों को स्कूल बेजते समय ये ज़रूर देख लें कि कहीं उस बस में ओवरलोड तो नहीं है और यदि है तो इसकी सूचना प्रशासन को अवश्य दे ओवरलोडिंग करने वालों के खिलाफ सक्त कारेवाही की जाएगी कुछ भी हो इस ओवरलोडिंग के मामले ने स्कूल परबंधन द्वारा कानून की धजिया उड़ाने की बात को साफ कर दिया है पुलिस प्रशासन चालान काड कर अपना पला जाड लेता है और ओवरलोडिंग करने वाले पुलिस के सामने धडले से ओवरलोड बसों को दड़ाते रहते हैं इन दोरा जिला कांगडा से आपका चैनल के लिए गगन लल गोत्रा की रिपोर्ट